Hello guys, welcome back to my channel Code Eater. Code Eater channel में आप सबका स्वागत है। और अब हम लोग पढ़ने जा रहे हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट Data Type जो कि हमारा list data type in Python. तो आइए शुरू करते हैं। तो List Data Type शुरू करने से पहले इसकी डेफिनेशन क्या है, या फिर अगर हमसे कोई कहता है कि List Data Type करता क्या है तो हम क्या बताएंगे। तो List Data Type बहुत ही सिंपल चीज करता है, वो ये है कि वो मल्टीपल आइटम्स को स्टोर करता है। मतलब हम एक वेरिएबल लेते हैं और उसमें मल्टीपल आइटम स्टोर कर पाते हैं जिनका नेचर हो सकता है कि वो होमोजीनियस हो या फिर हेट्रोजीनियस हो। अब ये होमोजीनियस और हेट्रोजीनियस क्या है मैं बताऊंगा, पहले अपनी स्क्रीन पे देखिए, मैं इसकी डेफिनेशन लिख देता हूं। List are used to store multiple items in a single variable. The items can be heterogeneous in nature और homogeneous in nature. अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब बहुत ही सिंपल सा है कि लिस्ट जो है हमारा एक सिंगल वेरिएबल में मल्टीपल आइटम्स स्टोर कर पाता है, और वो कैसे कर पाता है? With the help of square bracket. तो आइए देखते हैं एक लिस्ट क्रिएशन का एक एग्जांपल देखते हैं। तो ये है हमारी एक लिस्ट, ठीक है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसमें क्या है, मल्टीपल आइटम्स हैं। अब ये मल्टीपल आइटम्स में मैंने इसके बाद कहा कि ये हो सकता है कि हेट्रोजीनियस नेचर के हो या फिर होमोजीनियस नेचर के हो। तो इसका क्या मतलब है? अगर आपने कभी कोई पुरानी, मतलब कोई आपने कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पहले से पढ़ी हुई है लाइक सी या सी प्लस प्लस या जावा, तो आप आपने क्या किया होगा कि वहां पे आप जब भी एक एरे का कॉन्सेप्ट आता था, राइट, एक एरे का कॉन्सेप्ट आता था जहां पे क्या होता था कि इसी तरह से हम एक एरे को डिफाइन करते थे let's say सी में, और वहां पे मगर एरे में एक प्रॉब्लम थी कि उसमें सिर्फ और सिर्फ होमोजीनियस नेचर का डेटा होता था। होमोजीनियस का मतलब है सिमिलर टाइप ऑफ डेटा। जैसे कि यहाँ पे एप्पल है तो ये देखिए ये स्ट्रिंग Data Type है, ये भी स्ट्रिंग Data Type है, ये भी स्ट्रिंग Data Type है, राइट। तो ये सब क्या है, होमोजीनियस नेचर के हैं, ठीक। मगर जब हम बात करते हैं अपनी पाइथन में तो होमोजीनियस Data Type तो एक तरह से स्टोर हो ही सकता है, मतलब हमारे होमोजीनियस तो आइटम्स जो हो सकते हैं वो तो यहाँ पे स्टोर हो ही सकते हैं, साथ ही साथ इसमें हम लोग हेट्रोजीनियस डेटा को भी यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं। अभी आपको मैं एग्जांपल से समझा देता हूँ। तो लेट्स से एक और एग्जांपल देखते हैं हमारी लिस्ट का। तो ये भी हमारे एक लिस्ट का फॉर्मेट पे देखेंगे तो स्क्वायर ब्रैकेट यहाँ पे भी लगा है, यहाँ पे मैंने क्या किया है, इंट टाइप के सारे नंबर्स यहाँ पे रखे हैं। ये भी एक होमोजीनियस नेचर का एक एग्जाम्पल है। अब बात करते हैं हेट्रोजीनियस की। तो ये जो हमारी लिस्ट है इसमें किस तरह के आइटम्स हैं, इसमें जो है हमारे हेट्रोजीनियस नेचर के आइटम्स हैं। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये स्ट्रिंग Data Type है, ये हमारा एक इंटीजर है, फिर ये हमारा बूलियन है जो हमने इसके पहले वाले वीडियो में कवर अप किया, और ये भी हमारा एक इंटीजर है। तो इसीलिए हमने क्या कहा लिस्ट को कि इसमें मल्टीपल आइटम्स हैं क्योंकि इसमें कई सारे आइटम्स हैं, पहली चीज। और ये जो आइटम्स हैं हो सकता है कि ये होमोजीनियस हो लाइक दिस और लाइक दिस, और हो सकता है कि वो क्या हो, हेट्रोजीनियस हो लाइक दिस। तो इसी तरह से हम लिस्ट क्रिएट करते हैं अपने पाइथन में, ठीक है। अभी हम लोग अपनी स्पाइडर आईडी पे भी जाएंगे, वहां पे इसको हम लोग प्रैक्टिकली करेंगे। अभी के लिए मैं ये चीज़ आपको समझाना चाह रहा हूँ। अब आइए देखते हैं किस तरह से हमारी जो लिस्ट है वो स्टोर होती है हमारी मेमोरी में। तो लेट्स से हमने एक लिस्ट ली जो कि कुछ इस तरह से दिखती है। तो अगर इसको हमने पूछा कि भाई किस तरह से ये मेमोरी में स्टोर होती है, क्योंकि अगर हमको ये नहीं पता होगा कि ये किस तरह से मेमोरी में स्टोर होती है तो उसको हम लोग रिट्रीव कर नहीं पाएंगे, राइट। हमें अगर इनको एक्सेस करना है, लेट्स से मुझे इस लिस्ट में एप्पल को एक्सेस करना है, तो अगर मुझे पता ही नहीं है कि ये किस तरह से मेमोरी में स्टोर है तो डेफिनेटली मैं एक्सेस भी नहीं कर पाऊंगा एप्पल को। तो बेसिकली मेमोरी में ये कुछ इस तरह से स्टोर होती है। अगर आपने स्ट्रिंग पढ़ा है, तो स्ट्रिंग अगर मेरी वीडियोस फॉलो करें तो मैंने स्ट्रिंग Data Type पढ़ाया हुआ है। तो वहाँ पे हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से इसी तरह से कुछ स्ट्रिंग भी क्या होती थी, स्टोर होती थी। वहाँ पे क्या होता था कि एक डबल कोट्स में एक स्ट्रिंग होती थी और उसमें एक एक अल्फाबेट इस तरह के बॉक्सेस में स्टोर होते थे। मगर List Data Type में इस तरह से नहीं होता। List Data Type में जितने भी आइटम्स हैं उनको अपनी अलग से एक बॉक्स मिलता है और वो उस बॉक्स में स्टोर होते हैं। और साथ ही साथ हर बॉक्स का एक इंडेक्स होता है, जैसे कि इसका जीरो, इसका वन और इसका टू। अगर ये आगे कंटिन्यू करेगा तो थ्री फोर फाइव इस तरह से ही आगे बढ़ता जाता है। तो इसी तरह से हमारी जो ये List Data Type है वो मेमोरी में स्टोर होती है। I hope ये चीज़ समझ में आई होगी। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने यहाँ पे एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। ठीक उसी तरह से एक और एग्जाम्पल देखते हैं जहाँ पे हमने हेट्रोजीनियस डेटा लिया हुआ है, उसमें भी कुछ इसी तरह से हमारा जो मेमोरी में ये जो है सारे आइटम्स स्टोर होते हैं और सबका अपना एक इंडेक्स होता है। इंडेक्स का मतलब बता दूं यहाँ पे, इंडेक्स का मतलब है कि अगर हमें कोई पर्टिकुलर एलिमेंट एक्सेस करना है, कोई पर्टिकुलर आइटम एक्सेस करना है इस लिस्ट में, तो हम क्या करेंगे, एल आई मतलब एल जीरो मतलब एल, उसके बाद हम आएंगे ब्रैकेट और उसके अंदर लिखेंगे जीरो, तो हम क्या एक्सेस कर पाएंगे, एप्पल। अभी हम लोग इसको प्रैक्टिकली देखेंगे। और जैसे हमने लिखा एल फिर वन मतलब ब्रैकेट के अंदर वन, तो हम क्या एक्सेस कर पाएंगे, थ्री एक्सेस कर पाएंगे। तो इस तरह से हम क्या कर पाते हैं, अपने List Data Type में आइटम्स को एक्सेस कर पाते हैं, जो कि अभी हम लोग स्पाइडर आईडी में प्रैक्टिकली देखेंगे। ठीक है, तो I hope आपको ये चीज़ समझ में आएगी किस तरह से List Data Type में हमारे मेमोरी में किस तरह से आइटम स्टोर होते हैं, किस तरह से हम लिस्ट को क्रिएट करते हैं। और अब हम लोग चलते हैं अपनी स्पाइडर आईडी पे, वहां पे देखते हैं प्रैक्टिकली किस तरह से ये सारी चीज़ें होती हैं। तो अब हम लोग आ गए हैं अपनी स्पाइडर आईडी पे। आइए अब देखते हैं List Data Type को किस तरह से एक्सेस किया जाता है, किस तरह से List Data Type को हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे लिखा एल आई, जैसे कि हमें लिस्ट क्रिएट करनी है कोई, और यहाँ पे एल आई की जगह कोई भी वेरिएबल हो सकता है, राइट। यहाँ पे आप एल आई की जगह लेट से यहाँ पे कुछ और ले सकते हैं, हम लोग ए भी ले सकते हैं, वो एल आई ले, एल ए कुछ भी ले, कोई फर्क पड़ता नहीं है। स्मॉल में लीजिए, because variable को हम लोग जनरली स्मॉल अल्फाबेट से ही डिनोट करते हैं, तो आप स्मॉल में कोई भी वेरिएबल यहाँ पे ले लीजिए। अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे एक स्क्वायर ब्रैकेट और यहाँ पे हमने लिखा लेट से एप्पल, यहाँ पे लिखा हमने लेट से मैंगो, गर्मी का सीजन है तो I think tasty भी लगता है तो मैंगो, और लेट से यहाँ पे हमने लिख दिया एक तरह से समोसा, या समोसा। अगर मुंह में पानी आ रहा है तो प्लीज़ उसको अवॉइड करिए और पढ़ाई पे कॉन्सेंट्रेट करिए। तो आइए अब देखते हैं यहाँ पे हम लोग किस तरह से अपने लिस्ट के इन आइटम्स को एक्सेस करेंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, जब हमें कोई भी लिस्ट के आइटम को एक्सेस करना होता है तो हम लोग लिखते हैं एल आई, और अगर लेट से हमें मैंगो को एक्सेस करना है, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, स्क्वायर ब्रैकेट, और क्योंकि इसका इंडेक्स क्या है जीरो, इसका इंडेक्स है वन, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे वन, और इसके थ्रू हम क्या एक्सेस कर पाएंगे, मैंगो। तो आइए इसको प्रिंट करके देख लेते हैं कि ये एक्सेस हो पा रहा है कि नहीं। देखा हम लोगों ने प्रिंट, इसको किया यहाँ से बंद एंड ओके, और इसको हम लोगों ने किया यहाँ से रन एंड ओके। कुछ क्या हुआ, एल आई, ओ सॉरी मैंने एल आई यूज़ कर लिया यहाँ पे, वेरिएबल गलत था। अब करते हैं इसको एक्सेस, ओ या, तो ये हमारा क्या आ रहा है, मैंगो यहाँ पे स्क्रीन पे आ रहा है। मैं इसको थोड़ा सा जूम कर देता हूँ ताकि आपको देखने में आसानी हो। यहाँ पे ये मैंगो लिख के आ रहा है, राइट। इसी तरह से लेट्स से अगर मुझे कोई और एक्सेस करना होता है, इसमें से एक्सेस करना होता समोसा, तो मैं यहाँ पे इंडेक्स करता टू और इसको रन कर देता, तो समोसा भी एक्सेस हो रहा है भाई, ठीक है। अगर लेट्स से यहाँ पे मैं करता थ्री तो क्या होता, अगर मैं यहाँ पे थ्री एक्सेस करूंगा तो होगा एरर। क्यों होगा एरर? क्योंकि क्या दिख के आ रहा है, list index out of range, because भाई जो एलिमेंट एग्जिस्ट ही नहीं करता। लिस्ट की लेंथ कितनी है, थ्री, जीरो वन टू इसके इंडेक्स है, तो मैक्सिमम टू इंडेक्स तक ही जा सकता था। मगर हमने क्या किया, थर्ड को एक्सेस करने की कोशिश की, इसकी वजह से हम इसको एक्सेस नहीं कर पाए, तो ये हमें एरर यहाँ पे दे देता है। ओके, बट अब ये सब तो ठीक है, बट इसका यूज़ क्या, क्या एप्पल और मैंगो समोसा रखने के लिए इसका यूज़ करेंगे? नहीं। जैसे कि अगर आपने कहीं कोई वेबसाइट यूज़ की हो, लेट्स से फ्लिपकार्ट यूज़ किया हो या फिर आपने अमेजोन यूज़ किया हो, तो वहाँ पे आप देखते होंगे एक कार्ट करके एक ऑप्शन होता है, राइट, जहाँ पे हम अपने आइटम्स को स्टोर करते हैं कि भाई मुझे ये चाहिए या तो ये चाहिए। तो हम क्या करते हैं, एक तरह से वहाँ पे एक लिस्ट क्रिएट करते हैं कि मुझे लेट्स से यहाँ पे मैंने एक कार्ट में डाला बैग, तो वो क्या होगा, एक लिस्ट में चला गया। फिर मैंने डाला कि ठीक है मुझे बैग के साथ ना एक वॉच भी चाहिए, तो वो कहाँ चला गया, हमारे लिस्ट में चला गया। इसी तरह से क्या होता है कि हमारे वो जो मतलब एप्लीकेशन वाइज इसी तरह से हम लिस्ट क्रिएट करते हैं और एट द बैक एंड कुछ इस तरह का ही प्रोसेस वहाँ पे हो रहा होता है। और इसीलिए List Data Type हमारा काफ़ी ज़्यादा यूजफुल Data Type होता है, जो कि बहुत फ्रिक्वेंटली यूज भी होता है। ठीक है, होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है और अगर आपको लगा कि मैंने आपके सारे डाउट्स क्लियर किए हैं List Data Type से रिलेटेड, तो प्लीज़ इसे लाइक और सब्सक्राइब जरूर से कर दीजिएगा। और अगर आपके मन में अभी भी कोई भी डाउट है, छोटा सा या बड़ा सा कुछ भी है, तो प्लीज़ उसे कमेंट करिए, मैं डेफिनेटली उसको आंसर करूंगा। ओके, तब तक के लिए बाय बाय।